हाई इस्टोर्ण से हम दीपक्र जो रही है वेल्कम टू माई चैनल फोकस क्लासे इस्टोर्ण साभी जो क्वेशन लेकिया है वो नंबर सिस्टम से है क्लास 9 के लिए एक छोटा से बड़ बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेशन है इसके अंदर बोला गया इफ 9 की पावर x प्लस 2 एक्वल टू 240 प्लस 9 की पावर x दैन फाइंड वैल्यू आफ एक्स ठीक है तो एक हम दोगो को क्या दे रखा है एक रिलेशन दे रखा है उसके बेसिस में x की वैल्यू फाइंड करनी है तो चलिए जो दी हुई कंडिशन है यहीं से लेकर स्टार्ट करते है तो क्वेशन में हम दोगो को बोला है 9 की पावर x प्लस 2 दिस इक्वल टू 240 प्लस 9 की पावर x फाइनली हम दोगो को क्या निकालना है x की वैल्यू निकालनी है और x हम लोग जो देख रहे है वो या तो इस टर्म के अंदर है या फिर इस टर्म के अंदर है तो जब भी कभी इस तरह के questions होते हैं तो variable एक तरफ लेके आते हैं constant एक तरफ लेके जाते हैं तो क्या करें इस टर्म को हम लोग इदर transpose कर देते हैं चीक है तब इसको लिख सकते है 9 की पावर X प्लस 2 यहां पे था ही इसको राश्पोर्स करेंगे तो यह माइनस में आएगा 9 की पावर X and this equal to 240 correct exponent की पॉबर्डी होती है जड़ा देखते हैं A की पावर M into A की पावर N में इसका भी भी दो नबर्स हों जिनके basic जैसे होते हैं तो इनके multiplication में क्या होता है उनकी पावर्स प्लस हो जाती है, तो तब इसको लिख सकते है M प्लस N, तो जब ये form होती है 9 की पावर x into 9 की पावर 2 देखो यह identity यूज़ करिए minus 9 की पावर x and this equal to कितना हुआ 240 आप यहां पर कितने टर्म में इस साइड में 2 टर्म्स देख पा रहा है आप क्या दोनों टर्म्स में से कुछ common है 9 की पावर x यहां भी है 9 की पावर x हम लोगोंने common लिया तो देखो यह तो बाहर आगया है यहां से क्या रहा 9 की पावर 2 यानिकि 9 स्क्वार minus करसाइन एपूट करिए और यह तो common आगया तो यहां से क्या पसता है 1 and this equal to 240 अब इसको further simplify करें 9 की पावर x और 9 की पावर 2 यानिकि 9 स्क्वार का मतलब 81 minus 1 equal to 240 correct so 9 की पावर x 81 में से अगर 1 को minus करें तो कितना रहा 80 and this equal to 240 अब variable तो यहां पर है तो क्या करें 80 को transpose करने so 9 की पावर x equal to 240 तो अब 80 क्या करेगा divide करेगा divide किया तो 3 so 9 की पावर x equal to what 3 अब जब कभी भी इस तरह की questions हो ठीक है जहां पर हम लोगों को variable find करना हो exponents related questions जब हो और अगर हम लोगों का जो variable है वो क्या हो power में हो तो ऐसे case में हम लोग क्या करते है basic जैसे करते है और कभी जब variable base में हो तो क्या करते है power से एक जैसे करते है ठीक है तो अभी जो अभी हम लोगों के साबने question है इसमें तो जो variable है वो कहाँ पर है power में है न इसका मतलब base एक जैसे करने पड़ेंगे तो अभी क्या करें यहाँ पर base क्या है 3 ठीक है इसको 3 को 3 की power 1 लिख सकते है कोई problem नहीं तो यहाँ पर base क्या है 3 क्या इस 9 को change किया जा सकता है देखो 9 को अगर factorize करें तो 9 को लिख सकते है हम लोग 3 into 3 3 into 3 का मतलब 3 square चिक है तो इसको हम लोगों ने लिख दिया 3 square और इसके उपर power कितनी लगी है x so this equal to 3 की power 1 ऐसा लिख सकते है हम लोग एक property और exponent की होती है अगर एकी power m के उपर एक और power लगी होती है मिस powers की उपर powers होती है then powers are multiply it ठीक है तो यह property हम लोग यहाँ लगा सकते है power की उपर power है तो क्या लिखा जा सकता है इसको 3 की power 2 x equal to 3 की power 1 अब हम लोग क्या देख रहे है यहाँ पर दो नमबर है मिस दौनों नमबर के base एक जैसे है बीच में equal का साहर है तो यह तो कब possible है जब powers भी आपस में कैसी हो equal हो यानि कि हम लोग यहाँ पर कह रहे हैं कि दो number equal है और अगर उनके base equal है तब power भी equal automatically होंगी तब ही possible है ना इसका मातलब यहीं से एक चीज निकल के आ जाती है क्या 2 x equal to what 1 और 2 x equal to 1 है तो x equal to कितना हो जाएगा 1 upon 2 और यही हम लोगों का answer है I hope this student's question समझ आगे होगा अगर ऐसा तो प्लीज वीडियो को लाइक करता है चैनल को subscribe करना और बागी की वीडियो के लिए आप मेरी प्लेलिस में चुले जाएगे इस तरह की बहुत सार रेक्वेस्टिंस अल्रड़ी में अप्लोच करे है फिर से आता हूँ एक नई question नई concept के साथ में till then keep learning and thank you for watching this video